नमस्कार, The Pen Down में आपका स्वागत है। मैं हूं पीयूष त्रिपाठी। सोनिया गांधी, राहुल गांधी और मल्लिकार्जुन खड़गे congrss के वो नेता हैं जो ईडी के रडार पर हैं। इसके अलावा दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ईडी के रडार पर हैं। ईडी उनको सम्मन पे सम्मन भेज रही है, लेकिन वो लगातार पूछताछ से कतरा रहे हैं, टालते जा रहे हैं। वहीं आम आदमी पार्टी के संजय सिंह और पूर्व डिप्टी सीएम मनीष सिसौदिया फिलहाल जेल में हैं। ईडी के घेरे में आने वाले नेताओं की लिस्ट में एक नाम और बढ़ गया है। आखिर कौन है वो, देखते हैं इस रिपोर्ट में। आम आदमी पार्टी के संजय सिंह और मनीष सिसौदिया तो जेल में हैं ही, वहीं झारखंड के पूर्व सीएम हेमंत सोरेन को भी ईडी गिरफ्तार कर चुकी है और बिहार के पूर्व डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव से भी ईडी पूछताछ कर चुकी है। देश के अलग-अलग शहरों और प्रदेश में अलग-अलग मामलों में जांच कर रहा ईडी यानी प्रवर्तन निदेशालय अब उत्तराखंड भी पहुंच गया है। बुधवार सात फरवरी को उत्तराखंड सरकार के पूर्व मंत्री और congrss नेता haraksingh रावत के ठिकानों पर सुबह-सुबह ईडी ने छापेमारी की। जानकारी के मुताबिक haraksingh रावत और उनके करीबियों के एक दर्जन से अधिक ठिकानों पर ईडी की टीम पहुंची थी। ये मामला मनी लॉन्ड्रिंग से जुड़ा बताया जा रहा है। सूत्रों के मुताबिक फॉरेस्ट लैंड स्कैम यानी वन ghotala मामले में ईडी ने यह एक्शन लिया है। ईडी की टीम बुधवार सुबह देहरादून के डिफेंस कॉलोनी स्थित haraksingh रावत के घर पहुंची। इसके अलावा दिल्ली और चंडीगढ़ में भी haraksingh रावत और उनसे जुड़े लोगों के ठिकानों पर ईडी की टीम के पहुंचने की खबर मिल रही है। उत्तराखंड के कद्दावर नेता haraksingh रावत को भाजपा ने अनुशासनहीनता में पार्टी से निकाल दिया था, जिसके बाद वो congrss में शामिल हो गए। वहीं महाराष्ट्र में sharadpawar के करीबी जयंत पाटिल भी ईडी के घेरे में हैं और पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री mamtabanerji के भतीजे और तृणमूल congrss के महासचिव abhishekbanerjee भी ईडी के राडार पर हैं। ईडी के घेरे में आने वाले नेताओं की लिस्ट बहुत लंबी है। महाराष्ट्र से लेकर बंगाल तक बहुत से बड़े-बड़े नेता, विपक्षी पार्टियों के लोग ईडी के घेरे में हैं। हालांकि विपक्ष का ये कहना है कि ईडी की ये कार्रवाई साजिशन की जा रही है, क्योंकि लोकसभा चुनाव नज़दीक आ गया है और ये सब चुनाव में दबाव बनाने की राजनीति है। आप हमारे चैनल The Pen Down को इसी तरह अपना सपोर्ट देते रहें और हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब भी जरूर करें। धन्यवाद।